Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्टमक पर ख़त्म किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि स्टमक एब्डोमिनल कैविटी में लेफ्ट साइड की ओर होता है। स्टमक के तीन पार्ट होते हैं, कार्डियस, फंडस, पायलोरिक। बीच का पार्ट जहां Digestion और गैस्ट्रिक जूस निकलता है वो होता है बॉडी। स्टमक में होते हैं बहुत सारे फोल्ड्स जिन्हें आप कहते हैं रूगी, जो कि सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं, ठीक है। और कार्डियक पार्ट में स्फिंक्टर होता है जिसपे अगर वो खुल जाए तो पायरोसिस या हार्ट बर्न होता है। और आपके पायरो पायलोरिक पार्ट में भी जो स्फिंक्टर होता है वहाँ पे भी एक स्फिंक्टर होता है। नाउ मैंने आपको सेल्स के बारे में बताया था कि कार्डियक पार्ट में गॉबलेट सेल्स होती हैं, फंडस पार्ट में ऑक्सेंटिक सेल्स होती हैं, चीफ सेल्स होती हैं। ऑक्सेंटिक सेल एचसीएल निकालती हैं, चीफ सेल्स एंजाइम्स निकालती हैं लाइक पेप्सिन और लाइपेज। और आपकी जो that pyloric part में कौन सी सेल होती हैं, अच्छा ये जो सब सेल्स होती हैं फंडस पार्ट में होती हैं, पाइलोरिक पार्ट में कौन सी सेल्स होती हैं, यहाँ पर होती हैं जी सेल जो कि गैस्ट्रिन नाम का हार्मोन निकालती हैं, यहाँ पे अर्जेंटेफिन सेल्स होती हैं जो कि सीरोटोनिन नाम का हार्मोन निकालती हैं। सीरोटोनिन जो है ब्लड वेसल को कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिससे ज़्यादा प्रेशर से ब्लड सप्लाई होता है और ज़्यादा से ज़्यादा गैस्ट्रिक जूस निकालती हैं सेल, क्योंकि ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा तो ज़्यादा जल्दी काम करेंगी। और गैस्ट्रिन जो हार्मोन होता है ये क्या बोलता है, ये ये बोलता है कि गैस्ट्रिक जूस निकालो जल्दी से, ठीक है। तो ये हम लोगों ने फिर हमने चार चैम्बर्ड स्टमक पढ़ा था रूमिनेंट्स का, शिप्रा तिवारी कंसेप्ट पॉइंट में। ओके, now आज क्या पढ़ना है? आज बच्चों हम लोगों को पढ़ना है, पता है क्या, हमें पढ़ना है small intestine के बारे में। तो शुरू करें। ये है आपका स्टमक, ठीक है। स्टमक से जो खाना इंटेस्टाइन की ओर जा रहा है इसे आप कहते हैं काइम। क्या कहते हैं? Chyme. Question is what is chyme? Chyme is churned food. Okay, what is chyme बच्चों? Chyme is churned food plus gastric juice. Uh, that uh, what is the chyme? Chyme is a churned food with the gastric juice. ये आता है, बहुत ही ज़्यादा एसिडिक फूड है। सबसे पहले ड्यूडेनम में आता है। ड्यूडेनम एक सी शेप का, यू शेप का, कुछ भी बोल लो, स्ट्रक्चर होता है। उसके बाद जीजुनम में आता है, जीजुनम के बाद इलियम में आता है। जेजुनम, इलियम, ग्रीन वाला ड्यूडेनम, ब्लू वाला जेजुनम और येलो वाला, येलो है कि ऑरेंज है, ऑरेंज है शायद, इलियम, ठीक है। शुरू कर रहे हैं एक एक करके। सबसे पहले इंटेस्टाइन। देखिए मैं कुछ भी नहीं बोलूंगी, मैंने शायद आप लोगों को पहले भी बताया था कि मेनली इंटेस्टाइन का काम जो है, कोई भी चीज़ आप कहीं भी डाइजेस्ट कर लीजिए, even you people start the digestion from the mouth, we can digest the starch into the mouth, we can digest the some protein into the stomach, but at the end of the day बच्चों, everything everything तुम कहीं भी कुछ भी तोड़ लो, स्टार्च को भी तोड़ोगे माउथ में ना तो पूरा नहीं तोड़ पाओगे, प्रोटीन को स्टमक में भी तोड़ोगे ना तो पूरा नहीं तोड़ पाओगे। किसी भी चीज़ का फाइनल Digestion हमेशा आपकी small intestine में होता है, ठीक है। कंप्लीट Digestion जो है ना वो small intestine में होता है, ये चीज़ आपने हमेशा याद रखनी है। दूसरी बात यह है कि इंटेस्टाइन निकालती है इंटेस्टिनल जूस। इंटेस्टाइन क्या निकालती है बच्चों? इंटेस्टिनल जूस, जिसकी वजह से, जिसमें बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, जिसकी वजह से फाइनल Digestion होता है। जब आप जेजुनम में आते हैं तो यहाँ फाइनल Digestion होता है, जब आप इलियम में आते हैं तो यहाँ पर फाइनल Absorption होता है। जो भी चीज़ आपने डाइजेस्ट की है वो जीजुनम, इलियम वाले पार्ट से, इवन थोड़ा बहुत जीजुनम वाले पार्ट से भी एब्जॉर्ब होकर ब्लड में जाता है। इतनी बात आपको याद रखनी, कंसेप्ट याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। किसी भी इंसान की जो small intestine होती है वो 6 से 9 मीटर तक की हो सकती है, ठीक है। किसी भी इंसान की small intestine 6 से 9 मीटर तक की हो सकती है। कोई दिक्कत परेशानी इसमें? कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक। अगली बात, 6 से 9 मीटर डिपेंड करता है कि आपकी हाइट कितनी है। अगर आपकी हाइट छोटी है तो इंटेस्टाइन का लेंथ भी छोटा होगा, और अगर आपकी हाइट बड़ी है तो इंटेस्टाइन का भी हाइट जो है, लेंथ जो है वो बड़ा होगा, ये याद रखना। अगली बात, small intestine is divided into 3 parts. Number 1 duodenum, number 2 jejunum, तीसरा इज इलियम, ठीक। सो ये जो सी शेप का आपको दिखाई दे रहा है, it is called as duodenum, next is jejunum and third is ileum, और ileum it connected into the large intestine, और ये होता है रेक्टम। आगे बढ़े, ड्यूडिनम, ड्यूडिनम शेप क्या देखा ड्यूडिनम का? बोलो, अरे बोलो ना। Duodenum is the first part of the small intestine. Duodenum जो होता है ये फर्स्ट पार्ट होता है small intestine का, ठीक है। इसकी करीब लेंथ जो होती है वो 10 इंच होती है, ठीक है। It is the smallest and shortest path of the small intestine, ठीक है। ये सबसे चौड़ा होता है, बाकी इंटेस्टाइन के पार्ट ना पतले होते हैं, पर ये चौड़ा होता है। अच्छा, अब मेरी बात को ना ध्यान से समझना। लुक एट दिस डायग्राम, मैं यहाँ पे ड्रॉ भी कर देती हूँ तो आप लोगों को और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सपोज that कि ये है ड्यूडिनम, ठीक है। अब ध्यान से समझना, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से आ रहा है काइम, ठीक, यहाँ से आ रहा है काइम, ओके। नाउ ध्यान से सुनेंगे मेरी बात को, एकदम ध्यान से देखो डायग्राम को, अभी मज़ा आ जाएगा आप लोगों को, बहुत अच्छा सा मज़ा।
ओहो चलो आ जाओ। ये है आपकी बाइल डक्ट, ठीक है। ये क्या है बच्चों? आपकी बाइल डक्ट। बाइल डक्ट कहाँ से आती है? लिवर से, ठीक है। इसके अंदर क्या भरा हुआ है? इसके अंदर भरा हुआ है बाइल। दिख रहा है सबको, विजिबल है ना? ये है आपकी पैंक्रियाटिक डक्ट। पैंक, ओ, यहाँ पर तो जगह ही नहीं है। ये है आपकी pancreatic, what the hell is this? Okay, तो ये हो गया आपकी पैंक्रियाटिक डक्ट। ध्यान से देखेंगे, पैंक्रियाटिक डक्ट। अब आप क्या देख रहे हैं? लीवर से आ रही है बाइल डक्ट, रेड वाली is the bile duct. Pancrea, pancreatic duct कहाँ से आती है? पैंक्रियाटिक डक्ट आती है पैंक्रियास से। ये तो लिखना ही भूल गई मैं, ठीक, पैंक्रियास से। दोनों डक्ट आपस में ज्वाइन हो गई, ज्वाइन हो गई कि नहीं हो गई? And they will make a new duct called as, called as, called as hepato pancreatic duct. Okay, then hepatopancreatic duct will open into the duodenum, will open into the duodenum through the ampulla of, uh, ampulla of water. अब भी पढ़ाने की जरूरत है क्या? पर let it be, ampulla of water अभी छोड़ देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर खुल गई, अभी वहां पर आपको मैं क्लियर कर दूंगी। चलो एम्पुला ऑफ वाटर अभी छोड़ देते हैं। तो ये समझ गए आप लोग। ड्यूडिनम, पहले अभी अपन लोग ये बात करते हैं, सी शेप का होता है। ड्यूडिनम क्या क्या रिसीव करता है? ड्यूडिनम रिसीव करता है, ड्यूडिनम रिसीव करता है खाने को स्टमक से। स्टमक से जो खाना आता है उसको हम जानते हैं कि काइम कहते हैं, जो कि एसिडिक होता है। उसके साथ ही साथ ड्यूडिनम यहाँ से क्या रिसीव कर रहा है? ड्यूडिनम रिसीव कर रहा है बाइल डक्ट को थ्रू द लिवर, जिसमें बाइल होता है, और पैंक्रियाटिक डक्ट को थ्रू द पैंक्रियास। बाइल और पैंक्रियाटिक डक्ट दोनों आपस में ज्वाइन हो जाती हैं एक जगह पर, जिसे आप कहते हैं hepatopancreatic duct. Hepatopancreatic duct will open into the duodenum through the ampulla of Vater, ये भी जानना नहीं है आपको। और सारा जितना भी पैंक्रियाटिक जूस और आपका बाइल जूस है यहाँ पर निकाल देती है। So this is the bile and this is the pancreatic, PJ लिख दे रही हूँ, पैंक्रियाटिक जूस। आप समझना what the, what is the role of duodenum, listen to me very carefully. जो खाना आप स्टमक से ला रहे हो ना, ये बहुत एसिडिक है, बहुत ज्वलनशील है, ठीक है, बहुत ही खट्टा है।
स्टमक में खट्टा था क्योंकि स्टमक पे जो एंजाइम काम करते हैं वो हमेशा एसिडिक पीएच पे ही काम करते हैं। ड्यूडिनम पे जो एंजाइम काम करते हैं वो एसिडिक पीएच पे नहीं काम करते। ड्यूडिनम पे जो काम करते हैं एंजाइम वो एल्कलाइन पीएच पे काम करते हैं। अब ड्यूडिनम को हमेशा हमेशा ऐसी चीजों को देना पड़ेगा हम लोगों को ताकि जो एनवायरनमेंट है वो क्या हो जाए, एल्कलाइन हो जाए, ताकि यहाँ पर जो फूड आ रहा है वो डाइजेस्ट हो सके। तो ड्यूडिनम के पार्ट में हम खाने को एल्कलाइन करते हैं by the help of bile juice, because bile juice have so many salts and pancreatic juice also have so many salts and inorganic material, जो पीएच को क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं, जिससे पीएच बढ़ जाता है और खाना जो है, जो एनवायरनमेंट है वो एल्कलाइन हो जाता है और Digestion स्टार्ट हो जाता है। समझ में आई आपको बात? एंड ड्यूडिनम में आयरन भी एब्जॉर्ब होता है। समझ में आई बात? So this is the bile duct, this is the pancreatic duct and this is the, let it be pancreatic duct, और यहाँ पर खुल गया ये। ये आपको मेरी बात समझ में आई, वो डायग्राम अभी छोड़िए आप। और ड्यूडिनम में भी आपको फोल्ड्स दिखाई दे रहे हैं, walls of Kerckring's, walls of Kerckring's everywhere in the intestine. ठीक, आगे बढ़े। Where the duodenum has gone, ये मैं मिटा दूं। Okay, now the length is 10 inch, shortest और वाइडेस्ट पार्ट है small intestine का। इंग्लिश का वर्ड सी और यू दिखाई देता है। ये क्या क्या रिसीव करता है? ये पाइलोरिक एंड से रिसीव करता है स्टमक से खाना, बाइल रिसीव करता है लीवर से, और पैंक्रियाटिक जूस रिसीव करता है through the ampulla of Vater. ये मैंने आपको बताया जिस ओपनिंग में हेपेटोपैंक्रियाटिक डक्ट खुलती है, what is hepatopancreatic duct? It is the joining of bile duct and pancreatic duct. जिस जगह पर खुलती है ड्यूडेनम में उसे कहते हैं, जिस, जिसके थ्रू खुलती है उसे कहते हैं ampulla of Vater. The wall of duodenum secrete so many enzymes. ठीक है, ब्रूनर्स ग्लैंड भी पाई जाती है वहां पर सब म्यूकोजा में, जो कि म्यूकस निकालती है, क्योंकि म्यूकस भी अल्टीमेटली काइम की एसिडिटी को जो है ख-, जो है कम करेगा। पानी मिला दोगे किसी भी एसिड में तो कम होता है ना। ठीक है, अब नाउ ओके ले हो फिर से आ गया। चलो, अब आपकी जो small intestine में जो ड्यूडिनम की दीवारें होती हैं, ड्यूडिनम की दीवारें ना बहुत सारे एंजाइम्स निकालती हैं। मैंने सिर्फ नाम लिखे हैं यहाँ पर, अभी मैं आपको एक्शंस बताऊंगी। तो ड्यूडिनम की जो दीवारें होती हैं वो अलग-अलग प्रकार के एंजाइम्स निकालती हैं। सबसे पहला जो एंजाइम है वो है एंटेरोगैस्ट्रॉन या गैस्ट्रिन इनहिबिटरी पेप्टाइड। ठीक है, कौन से एंजाइम्स या हार्मोन्स हैं, sorry, these are the hormones, hormones released या releases by the wall of duodenum.
ठीक, ओके। सबसे पहला है गैस्ट्रिन इनहिबिटरी पेप्टाइड, जीआईपी। ठीक, ये क्या करता है ये हार्मोन बच्चा लोग? हाँ, ये हार्मोन कहाँ से निकल रहा है? बहुत चालाक, बहुत चालाक, गजब चालाक हैं ये लोग। निकल जहाँ से रहे वहाँ काम ही नहीं करेंगे, इधर उधर काम करेंगे। बस वही बात है ना, घर की मुर्गी दाल बला, दाल बराबर। तो यहाँ पर भी वही हाल है। ड्यूडिनम की दीवारों से जो हार्मोन निकलते हैं वो तो काम ही नहीं करते वहाँ। ये जीआईपी जो है ना, गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड, ये क्या करता है पता आपको? It inhibit, inhibit the secretion, secretion of gastrin once, once, ये बहुत ज्यादा ओवरलैपिंग होती है इसमें, once food arrives at duodenum. देखो, एक बार अगर खाना, एक बार अगर खाना ड्यूडिनम में आ गया तो स्टमक को काई के लिए परेशान करना, काई को, ठीक है, नहीं करना परेशान। अब स्टमक में कंटिन्यूअसली गैस्ट्रिक जूस निकले जा रहा है, क्योंकि गैस्ट्रिन जो हार्मोन जो, अ, पाइलोरिक पार्ट से था वो बंद ही नहीं हो रहा है। तो ये जीआईपी जाएगा, गैस्ट्रिन इनहिबिटरी पेप्टाइड, इंट्रोगेस्ट्रॉन, ये बोलेगा ए भाई ऐसा है, खाना पहुँच चुका है मेरे इधर, मेरे घर आ गया है, अब तुम मत मेहनत करो। वो क्या करेगा, गैस्ट्रिन को बोलेगा शांत शांत भीम शांत, शांत हो जाएगा गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन शांत हो जाएगा तो गैस्ट्रिक जूस निकलेगा ही नहीं, स्टमक शांत रहेगा, क्योंकि खाना कहाँ आ गया है, ड्यूडिनम में। नाउ सीक्रेटिन, अब समझो तुमने क्या देखा कि ड्यूडिनम पैंक्रियाटिक जूस को भी रिसीव कर रहा है। पैंक्रियाटिक जूस में ना एंजाइम्स होते हैं और बहुत सारे सॉल्ट होते हैं, एंजाइम्स भी होते हैं, सॉल्ट भी होते हैं, हार्मोन्स भी होते हैं, सब होता है। अब सबसे दूसरा जो हार्मोन है इसे कहते हैं secretin. Secretin is a fireman of the intestine. Why it is called as fireman of the intestine? It is the first hormone to, to be discovered. Very important point. मैं आपको सीक्रेटिन के बारे में बता रही हूं, ध्यान से देखेंगे। सीक्रेटिन ये फर्स्ट हो गया, दूसरा हम डिस्कस कर रहे हैं सीक्रेटिन, दूसरा हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सीक्रेटिन। देखिए सीक्रेटिन क्या होता है। सीक्रेटिन जो हार्मोन है, फर्स्ट हार्मोन डिस्कवर हुआ ये, फर्स्ट हार्मोन, ठीक, ये पहला हार्मोन डिस्कवर हुआ था। ये क्या करता है, फंक्शन समझे। It activates, activate the non-enzymatic part, non-enzymatic part, part of pancreatic pancreatic juice. समझ में आई बात? क्या करता है? जैसे मैंने आपको बताया कि पैंक्रियाटिक जूस में सब कुछ होता है, एंजाइम्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, इनऑर्गेनिक पार्ट होता है। नॉन एंजाइमेटिक पार्ट में क्या आते हैं? आयंस। आयंस मतलब Na plus आता है, K प्लस आता है, ठीक है, बाइकार्बोनेट आते हैं, बहुत सारी चीजें आती हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, सीक्रेटिन क्या करता है कि पैंक्रियाटिक जूस जो आ रहा है ड्यूडेनम में, उसके नॉन एंजाइमेटिक पार्ट को एक्टिव करता है। जैसे आयंस हो गए, अब किसी चीज़ में नमक मिला दोगे तो उसकी एल्कलिनिटी बढ़ेगी ना, एसिडिटी घटेगी, तो इसे कहते हैं फायरमैन ऑफ इंटेस्टाइन। तो जब खाना आता है ना तो बहुत ज्वलनशील होता है, तो फटाफट फटाफट सिक्रेटिन निकलता है, पैंक्रियाटिक जूस के नॉन एंजाइमेटिक पार्ट को एक्टिव कर देता है, पूरे खाने में आयंस मिल जाते हैं और एसिडिटी क्या होती है, रिड्यूस हो जाती है, ठीक। थर्ड मैं आपको बताऊंगी पैंक्रियोजाइमिन, ये भी ड्यूडेनम की वॉल से निकलता है भैया, पैंक्रियोजाइमिन। पैंक्रियोजाइमिन क्या करता है, ये इसका उल्टा करता है, ध्यान से देखें, activate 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 enzymatic part, enzymatic part of pancreatic pancreatic juice. समझे? अब अगर आपने खाने को एक बार क्या कर दिया, शांत, ऐसा एल्कलाइन कर दिया है ना, अब उसको डाइजेस्ट करो। पैंक्रियाटिक जूस में बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, ट्रिप्स, काइमोट्रिप्सिन होता है, पेप जो है तो एमाइलेज होता है, लाइपेज होता है, ये सबको एंजाइम को एक्टिव करो ताकि Digestion हो सके। तो पहला गैस्ट्रिन को बंद करो क्योंकि खाना आ गया। दूसरा नॉन एंजाइमेटिक पार्ट को एक्टिव करो तो कि खाने को एल्कलाइन बनाए। फिर एंजाइम्स को एक्टिव कर लो क्योंकि एंजाइम अब काम कर सकते हैं। तो पैंक्रियोजाइमिन पैंक्रियाटिक जूस के एंजाइमेटिक पार्ट को एक्टिव कर देता है कि अब तोड़ो, ठीक है। लास्ट में आते हैं हम कोलसिस्टोकाइनिन। कोलेसिस्टोकाइनिन इसको कहते हैं सी सी के। सी सी के आपको क्या पता है, आपको क्या करता है, it will contract the gall bladder, contract the gall bladder. Gall bladder को कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ज्यादा से ज्यादा बाइल जूस, गॉल ब्लैडर कहाँ होता है, right part of the liver के नीचे होता है, थोड़ा सा जुड़ा हुआ होता है। तो जब गॉल ब्लैडर में क्या होता है, बाइल बहुत गाढ़ा होता है, तो उसको दबा, ये ये निकलेगा भले ड्यूडेनम से, जाएगा गॉल ब्लैडर के पास, उसको दबाएगा, तो ज्यादा से ज्यादा बाइल जो है वो कहाँ की ओर आएगा, ड्यूडेनम की ओर आएगा, जिसकी वजह से आपका जो खाना है वो और अच्छे से एल्कलाइन होगा और और एंजाइम काम करेंगे। सो ड्यूडेनम की वॉल से बच्चों टोटल चार हार्मोन निकलते हैं। एंट्रोगेस्ट्रॉन स्टमक पे काम करता है, गैस्ट्रिन को बोलता है बंद करो क्योंकि खाना ड्यूडेनम में है। सिक्रेटिन निकालता है या एक्टिवेट करता है पैंक्रियाटिक जूस के नॉन एंजाइमेटिक पार्ट को, जिससे खाने में आयंस मिल जाते हैं और खाना एल्कलाइन बन जाता है। तीसरा पैंक्रियोजाइमिन, ये पैंक्रियाटिक जूस के एंजाइमेटिक पार्ट को एक्टिव करता है, जिससे एंजाइम एक्टिव हो जाता है और खाना डाइजेस्ट होने लगता है ड्यूडेनम में।
कोलेसिस्टोकाइनिन ये गॉल ब्लेडर के पास जाता है, सुनो कह रहा है चलो चलो दबाओ इसको। जैसे वो दबाता है तो पूरा बाइल जूस निकल के ज्यादा से ज्यादा बाइल जूस ड्यूडिनम में आता है, जिसकी वजह से ड्यूडिनम में जो आपकी गॉल क्या नाम से बाइल जूस होता है, इसमें भी बहुत सारे सॉल्ट होते हैं, जिसकी वजह से जो एरिया जो आपका ड्यूडिनम का एनवायरनमेंट है वो एल्कलाइन होता है और Digestion जल्दी होने लगता है। सो ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, मैंने सारे हार्मोन के फंक्शन आपको बता दिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका ड्यूडिनम। नेक्स्ट जेजूनम, इसका लेंथ है, it is a second longest part of the small intestine, 2.5 metre का होता है। Main site of the digestion, main main site of the digestion, ठीक है। क्योंकि ध्यान से समझना मेरी बात को, लेयर्स देखेंगे, ये है मस्कुलरिस लेयर, इसके नीचे होती है सिरोसा, मस्कुलरिस के ऊपर क्या होती है सब म्यूकोजा, ठीक है। सब म्यूकोजा के ऊपर होती ये हो गई म्यूकोजा, ये हो गई सब म्यूकोजा, ये हो गई मस्कुलरिस, ठीक है। अब म्यूकोजा के ऊपर देखो आपको ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिख रहे हैं, it is called as villi. क्या कहते हैं भैया इनको हम लोग? विलाई, ठीक है। इनको अपन लोगों ने क्या कहा? विलाई। इसमें आर्टरीज और वेन दोनों का सर्कुलेशन होता है, आर्टरी हो गई और ये वेन, दोनों का सर्कुलेशन होता है, ओके। सो जो भी आप small intestine में डाइजेस्ट करेंगे, विलाई उसको फटाफट खींच खींच कर ब्लड को देती जाएगी, क्योंकि ब्लड उसके अंदर है, देखो ब्लड वेसल्स है ना उसके अंदर, ठीक है। Now look, listen to me very carefully, very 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 carefully what I am trying to say. ये है क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन, ये जो आपको दिख रहा है ये area, this area, this is called as crypts of Lieberkuhn. देखिए यहाँ पर जेजुनम में होता है, it is a main site of the digestion. इसमें बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, इट इज लाइक दिस, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके के फोल्ड्स होते हैं, ठीक। ये जो दिख रहा है it is called as crypts of Lieberkuhn, it is called as crypts of Lieberkuhn. इन्हें ही आप इंटेस्टिनल ग्लैंड्स भी कहते हैं। यहाँ पर बहुत सारे एंजाइम्स निकलते हैं, ठीक है। तो विलाइस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन ऊपर होता है, जब वो नीचे ऐसे आती हैं तो it is called as crypts of Lieberkuhn. तो ये हो गई विलाई, ये हो गया क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन। यहाँ पर बहुत सारा इंटेस्टिनल जूस इकट्ठा रहता है। इंटेस्टिनल जूस को हम लोग कहते हैं सकस इंटेरिकस। क्या कहते हैं? सकस इंटेरिकस। सकस इंटेरिकस में भयंकर वाले एंजाइम्स होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी चीज का फाइनल Digestion कहाँ होता है? Small intestine में। तो सकस इंटेरिकस जो है वो फटाफट फटाफट क्या है जो है डाइजेस्ट करवाएगा small intestine के अंदर, और फिर विलाई उसे एब्जॉर्ब करके ब्लड को दे देंगे न्यूट्रिएंट्स को। एब्जॉर्ब एक्चुअली इलियम में करेंगे, थोड़ा बहुत जेजुनम में। सो लेंथ है 2.5 मीटर, इट इज कवर्ड, जो आपकी दैट जीजुनम होती है उसमें बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जिन्हें आप कहते हैं विलाई। विलाई ऐसा होता है, इट इज लाइक विलाई, और इसके ऊपर छोटे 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 ऐसे ब्रश लाइक अपीयरेंस होते हैं जिसे आप कहते हैं माइक्रोविलाइज। पीएच होता है जेजुनम का सेवन टू एट, ठीक है। इसमें बहुत सारे फोल्ड्स होते हैं, ठीक है, और ये fold crypt like, crypt like मतलब एक धसाव लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं जिसे आप कहते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन। क्या कहते हैं बच्चों? Crypts of Lieberkuhn. इसे आप इंटेस्टिनल ग्लैंड्स भी कह सकते हैं इस एरिया को। यहाँ पर बहुत सारा इंटेस्टिनल जूस निकलता है जिसे आप सकस एंटेरिकस के नाम से जानते हैं। मैं हाईलाइट कर दे रही हूँ, succus entericus, crypts of Lieberkuhn, villi and microvilli, main site of the digestion. ये तीन पॉइंट इसमें आपको याद रखने हैं, ठीक है। Now ileum, it is the longest part of the alimentary, uh, alimentary canal, even intestine. 3.5 meters का होता है, 3.5 मीटर्स, ठीक है। It is mainly meant for absorption because they have club shape villi, ऐसे मशरूम शेप के विलाई होते हैं, तो मशरूम शेप के विलाई हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा Absorption होगा, फिंगर लाइक है तो थोड़ा कम Absorption होगा, पर अल्टीमेटली दोनों में विलाइज होते हैं, जेजुनम में भी और इलियम में भी, ठीक है। ये लार्ज इंटेस्टाइन में खुलता है, लार्ज इंटेस्टाइन के पहले पार्ट में into the caecum. Ileum small intestine का पार्ट है, सीकम लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। इलियम और सीकम के बीच में एक वॉल्व होता है जिसे आप कहते हैं इलियोसीकल वॉल्व। तो एक बार वेस्ट चला गया सीकम में तो वापस नहीं आ सकता, ठीक है। It is meant for absorption, meant for absorption. Ileum में Absorption ही होता है, एब्जॉर्ब करो, विलाइस के चारों तरफ ब्लड वेसल्स है, देते जाओ देते जाओ देते जाओ देते जाओ, ठीक है। आप समझो, इलियम और सीकम से जुड़ा हुआ है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, हालांकि मैं सीकम में भी आपको पढ़ाऊंगी। इलियम और सीकम की म्यूकोजा से जुड़ा होता है आपका वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, जिससे आप वेस्टिजियल ऑर्गन के नाम से जानते हैं। यहाँ पर पहले सेल्यूलोज का Digestion होता था, पर अब हमने सेल्यूलोज खाना छोड़ दिया है, इसलिए अब सेल्यूलोज का Digestion नहीं होता, ठीक है। It is a lymphoid tissue. Lymphoid tissue मतलब जो डब्ल्यू बी सी लिम्फ बनाए। नाउ सो अब मेरी बात को ध्यान समझना, जो आते होती हैं, आते जो इंटेस्टाइन होता है, इंटेस्टाइन में पूरे एलिमेंट्री कैनाल में क्यों सबसे अधिक small intestine में ही Absorption होता है, कहीं और क्यों नहीं होता? क्योंकि small intestine की म्यूकोजा इतनी ज़्यादा मॉडिफाई है, ठीक है। सपोज that कि ये आपकी इंटेस्टाइन है, ठीक है, ये इंटेस्टाइन है, बीच में जो है खाना पड़ा हुआ है, ध्यान समझो, बीच में खाना पड़ा हुआ है, ये ये ये। अब अगर इसकी म्यूकोजा को देखो तो इसकी म्यूकोजा में ये ऐसे फोल्ड्स हैं, ये ऐसे ऐसे तो फोल्ड्स हैं, ठीक है, यहाँ पर ऐसे ऐसे फोल्ड्स हैं, ये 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 ये।
इसमें एक और ब्रश बॉर्डर भी आपने लगा दिया, ठीक है। तो अब आपकी म्यूकोजा इतनी ज्यादा मॉडिफाई है, you have villi, you have microvilli, you have crypts of Lieberkuhn, you have folds of Kerckring's, ठीक है। तो आपका म्यूकोजा इतना ज्यादा मॉडिफाई है कि आपके पास इतने सारे स्ट्रक्चर है तो आप एब्जॉर्ब करोगे ही ना, क्या करोगे आप, ठीक है। तो आपकी जो small intestine होती है, इट शो, इस, इसकी जो म्यूकोजा होती है it show so many modifications, जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा जो Absorption होता है वो small intestine में होता है। कौन कौन से मॉडिफिकेशन? नॉर्मल से 600 गुना ज़्यादा। नॉर्मल अगर एक मॉलिक्यूल कहीं एब्जॉर्ब होता होगा तो छोटी आंत में 600 गुना एब्जॉर्ब होता है वो, ठीक है। क्यों? जो फोल्ड्स होते हैं, walls of folds of Kerckring's, पूरे जो वॉल इंटेस्टिनल वॉल पे फोल्ड्स होते हैं, स्टमक में भी होते हैं, वहां पर भी Absorption होता है। क्या होता है बताऊंगी, अल्कोहल वगैरह थ्री टाइम्स Absorption को बढ़ा देते, तो कहीं पर अगर एक मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब हो रहा होगा तो इन फोल्ड्स की वजह से तीन होने लगेंगे, ठीक है। विलाइस, कहीं पर अगर एक मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब हो रहा होगा तो इंटेस्टाइन में विलाइस की उपस्थिति की वजह से टेन होंगे। माइक्रोविलाइस, विलाइस के ऊपर होते हैं छोटे छोटे finger like projection, brush like appearance, which which shows the brush border epithelium. तो अगर कहीं पे माइक्रोविलाई होंगे तो ट्वेंटी टाइम्स होंगे। तो अगर आप इसको इंटू करो ना, थ्री फोल्ड्स की वजह से हो गए, टेन विलाइस की वजह से हो गए, ट्वेंटी माइक्रोविलाइस की वजह से, तो टोटल आएगा सिक्स हंड्रेड गुना। कुल मिला के म्यूकोजा के मॉडिफिकेशंस की वजह से कहीं किसी पार्ट में एलिमेंट्री कैनाल के अगर एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल ऑब्जर्व होता होगा मान लीजिए, तो यहां पर 600 एब्जॉर्ब हो जाएंगे, because a mucosa is so much modified. Mucosa it the internal layer of alimentary canal, ठीक है। ये समझ गए आप लोग। Now look at the last diagram of it. Okay, so this is the intestinal serosa, this is the muscularis, this is the submucosa, and look at the mucosa. Mucosa has a finger like projection called as microvilli, ठीक है। And microvilli, look at this, these microvilli has crypts, this is called as crypts of Lieberkuhn or intestinal gland. All the um, that ये अगर आप विलाइस को ऐसा काट देना, ये वाला पार्ट हला हटा दे, तो विलाइस को जब आप काटेंगे तो आपको दिखेंगी ब्लड वेसल्स इसके अंदर और लिम्फेटिक वेसल। लिम्फेटिक वेसल को लैक्टल्स कहते हैं क्योंकि ये फैट को एब्जॉर्ब करती हैं। तो आपको इसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स और बहुत सारे फैट को स्टोर करने वाले लिम्फेटिक वेसल्स दिखेंगे अगर आप इसको ऐसा काट देंगे। विलाइस ऐसा जाके अंदर घुस जाए ऐसा, तो इसे कहते हैं crypts of Lieberkuhn intestinal gland. और कंटिन्यूसली आपको फोल्ड्स तो दिखेंगे ही, जिसे आप कहते हैं फोल्ड्स ऑफ कर्करिंग्स, ठीक है। So this is the lacteal, lacteal जो ग्रीन वाला है जो कि फैट स्टोर करता है। लिम्फॉइड नोड्यूल छोड़िए, ये आपके काम का नहीं, विलाई इंटेस्टिनल ग्लैंड, ठीक है। ये है आपकी लॉन्गिट्यूडनल मसल फाइबर, ये है आपकी सर्कुलर सर्कुलर मसल फाइबर, ये होते हैं प्लेक्सस, ये है लिम्फेटिक वेसल ग्रीन वाली, ये देखो लिम्फेटिक वेसल अंदर घुस रही है ग्रीन कलर की, और रेड वाली है ब्लड वेसल, ब्लू वाली है वेन.
तो this is all about the small intestine. This is all about the बच्चों small intestine. What you have learned, you have learned all the parts of small intestine. कुछ भी नहीं छूटा है, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। जो Digestion कैसे क्या डाइजेस्ट होता है ये मैं आपको फिजियोलॉजी ऑफ Digestion में बताऊंगी, अभी मैंने सिर्फ आपको पार्ट बताया। So I hope you learn and enjoy the video. थोड़ा लंबा है but it is important, you have to learn it. So next class में मिलते हैं एक नई चीज़ के साथ, तब तक घर पे रहो, सेफ रहो, अपना ध्यान रखो। Thank you so much.